आज हम लोग transformer के बारे में बात करेंगे। ये हमारा अगला डिवाइस है जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सीबीएसई के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन सीबीएसई में बहुत बहुत बार पूछा गया है और अदर बोर्ड्स के लिए भी ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं transformer है क्या। अगर इस डिवाइस के बारे में बात करें तो जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि एक transformer जो होता है, it is an electrical device for converting an alternating current and, यहाँ पे एंड होगा, यहाँ पे ऐड नहीं होगा, यहाँ पे होगा and low voltage into that at high voltage और वाइस वर्सा। मतलब कि transformer का बेसिकली यूज ये होता है कि वो कन्वर्ट करता है अल्टरनेटिंग करंट को, किसमें, लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में या फिर हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग डिवाइस है। बेसिकली transformer कहाँ यूज करते हैं उसके बारे में भी आगे हम लोग बात करेंगे और किस तरह से transformer का काम होता है उसके बारे में भी बात करेंगे, यानी कि इसके कंस्ट्रक्शन और इसके वर्किंग के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम transformer के बारे में बात करें तो यह जानना होगा कि transformer कितने तरह का होता है। तो बेसिकली transformer दो तरह का होता है, एक तो है स्टेप अप transformer और दूसरा है हमारा step down transformer. Step up transformer में हमारा जो वोल्टेज है वो अप हो जाता है, मतलब कि हम वहां पे पोटेंशियल को बढ़ाते हैं, जो हमारा वोल्टेज है वो बढ़ जाता है। लेकिन स्टेप डाउन transformer में हमारा जो वोल्टेज है वो कम हो जाता है। कैसे हमारा वोल्टेज बढ़ता है, कैसे हमारा कम हो जाता है, उसके बारे में भी बात करेंगे। अब यहां पे दो तरह के transformer हम लोग देख लिए। अब बात है कि ये transformer किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है और ये कैसे काम करता है। तो अगर हम इसके प्रिंसिपल के बारे में बात करें तो इसका प्रिंसिपल कहता है कि it works on the principle of mutual induction. आप लोगों ने म्यूचुअल इंडक्शन पढ़ रखा है, म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पे ये बेस्ड है। अब ये बात है कि तो बोलोगे कि म्यूचुअल इंडक्शन क्या होता है, तो बोला ये गया है कि when a changing current is passed through one of the two inductively coupled coil and induced EMF is set up in the other coil। मतलब कि दो कॉइल को हम लोग कपल्ड करके रखते हैं, मतलब एक साथ रखते हैं, तो एक कपल के कारण जो हमारा फ्लक्स जनरेट हुआ, जो इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होगा, वो दूसरा कॉइल एक्सपीरियंस करेगा।
इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है हमारा transformer. तो चलिए देखते हैं कि transformer हमारा किस तरह से काम करता है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे स्टेप अप transformer के बारे में, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, इसका डायग्राम कैसा होता है, चलिए एक बार देख लेते हैं। अगर हम स्टेप अप transformer के बारे में बात करें तो स्टेप अप transformer में आपको क्लियरली दिख रहा है कि नंबर ऑफ टर्न्स, ये हमारा प्राइमरी कॉइल कहलाता है, ये जान लो पहले, और ये क्या है हमारा सेकेंडरी कॉइल। प्राइमरी कॉइल में जो नंबर ऑफ टर्न्स है वो दिख रहा है कम है, लेकिन सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स क्या है, ज्यादा है। इसीलिए एनपी, एनपी रिप्रेजेंट कर रहा है number of coils in primary, number of primary coils, और एनएस हो जाएगा नंबर ऑफ सेकेंडरी कॉइल्स। तो नंबर ऑफ प्राइमरी कॉइल्स अगर कम है और नंबर ऑफ सेकेंडरी कॉइल्स ज्यादा है तो ये हमारा स्टेप अप transformer कहलाएगा। अब यहां पे इस कॉइल पे हम एसी सोर्स दिए हैं, ठीक है ना, जो प्राइमरी कॉइल पे क्या दिए हैं, एसी सोर्स, और जो सेकेंडरी कॉइल है वहां पे लोड रहता है, ये किसी भी दूसरे इलेक्ट्रिकल Devices में सप्लाई देगा। अब स्टेप अप में वोल्टेज बढ़ता है, बेसिकली स्टेबलाइजर में आप स्टेप अप transformer देख सकते हैं। पहले ये समझिए करता क्या है। अगर यहां पे एसी सोर्स दिए हैं तो इस कम कॉइल के कारण कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होगा और ये कंप्लीट मैग्नेटिक फ्लक्स ये कॉइल एक्सपीरियंस करेगा। हालांकि यहां नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा है तो यहां पोटेंशियल भी ज्यादा हो जाएगा। फ्लक्स हमारा वही है, यहां का फ्लक्स यहां का फ्लक्स सेम है, हम ऐसा मान के चलते हैं कि there is no leakage of flux. तब यहां पे क्या पाया गया, यहां पे इसका जो फ्लक्स होगा ये उतना ही एक्सपीरियंस करेगा। यहां पे नंबर ऑफ टर्न्स कम था जिस कारण से यहां पे वोल्टेज कम होगा और फ्लक्स उतना ही यहां एक्सपीरियंस कर रहा है, नंबर ऑफ टर्न्स यहां ज्यादा है तो यहां का वोल्टेज भी हमारा बढ़ जाएगा। यह है हमारा स्टेप अप transformer. बेसिकली ये हमारा लैमिनेटेड आयरन कोर है। अब ये जो लैमिनेटेड आयरन कोर होता है इसका यूज क्या होता है, बेसिकली ये एफिशिएंसी ऑफ transformer को बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है। बेसिकली ये जो लैमिनेटेड आयरन कोर है ना, ये हमारा transformer का एफिशिएंसी को 100% तक पहुंचाता है। अब इसके बाद आगे बात करेंगे स्टेप डाउन transformer क्या होता है। तो स्टेप डाउन transformer ठीक स्टेप अप का उल्टा होता है। स्टेप अप में वोल्टेज बढ़ जाता था, आउटपुट पे देखे थे आप लोग कि वोल्टेज बढ़ गया था, लेकिन स्टेप डाउन में आपका वोल्टेज घट जाएगा। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स आपका प्राइमरी कॉइल पे ज्यादा है और नंबर ऑफ टर्न्स आपका सेकेंडरी कॉइल यानी कि यहां पे जो दिख रहा है यह कम है। तो यहां पे एसी सोर्स में है, एसी सोर्स के कारण एक चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स यहां पे जनरेट होगा। ये चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स को ये कॉइल एक्सपीरियंस करेगा, हूबहू उतना ही फ्लक्स ये एक्सपीरियंस करेगा, लेकिन नंबर ऑफ टर्न्स कम होने के कारण यहां पे वोल्टेज का वैल्यू क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। कैसे वोल्टेज का वैल्यू कम होगा ये थ्योरी में हम लोग डिटेल में देखेंगे।
विथ मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस, ठीक है। तो यहां पे स्टेप डाउन transformer में आपको क्लियरली क्या दिखा कि प्राइमरी कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होगा और सेकेंडरी कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स कम होगा। यहां पे भी वही लैमिनेटेड आयरन कोर है, इसके बारे में भी आगे बात करेंगे। तो यहां तक दो तरह के transformer के बारे में हम लोगों ने बात किया। अब transformer क्या होता है, उसमें क्या-क्या लगा रहता है, उसका कंस्ट्रक्शन क्या है, उसके बारे में जानेंगे, फिर वर्किंग प्रिंसिपल, फिर थ्योरी, ठीक है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं। पहला हमारा कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करते हैं। जैसे कि अगर हम कंस्ट्रक्शन के बारे में बात करें तो कंस्ट्रक्शन में कहता यह है, ये कंसिस्ट क्या करता है, laminated core of soft iron. वो जो कोर देखे थे ना, लैमिनेटेड कोर, जो आपका ब्लॉक स्क्वायर टाइप का ब्लॉक लगा हुआ था एक के बाद एक, वो हमारा laminated core of soft iron है, which on which two coils of insulated copper wire separately wounded. क्या है, सेपरेटली वुंड किया गया है। दो क्या है, कॉइल्स, इंसुलेटेड कॉपर, एक प्राइमरी एक secondary. These coils are kept insulated from each other and from the iron core but are coupled through mutual induction. दोनों कॉइल, जो प्राइमरी कॉइल था सेकेंडरी कॉइल था, दोनों को कपल्ड किया गया था म्यूचुअल इंडक्शन से। The number of turns in these coils are different. Number of coil turns जो होगा वो डिफरेंट होगा। देखिए ना, स्टेप अप में कभी ज्यादा होता था, कभी स्टेप डाउन में ज्यादा होता था। ये क्लियर है आपको? The number of turns in each coils are different. Out of these coils, one coil is called primary coil. पहला वाला जहां पे एसी सोर्स लगा रहता था वो प्राइमरी कॉइल है, और जो हमारा आउटपुट में जाता था, जो दूसरे डिवाइसेस में जाएगा, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में, वो हमारा सेकेंडरी कॉइल। एक का नाम प्राइमरी कॉइल है, दूसरे का नाम सेकेंडरी कॉइल है। The terminals of the primary coil are connected to AC mains. देखे थे ना कि जो हमारा प्राइमरी कॉइल था उसका टर्मिनल किससे कनेक्टेड था, एसी मेन से। जो डायग्राम था हूबहू उसी डायग्राम को यहां पे बैठाया गया है, लिख दिया गया है। अपने लैंग्वेज में आप लिखिएगा, ये हम आपको एक पार्टिकुलर लैंग्वेज यहां पे लिख के दे रहे हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा आप अपने लैंग्वेज में लिखने का, ठीक है ना। तो आपके पास यहाँ पे जो, अ, प्राइमरी कॉइल था, जो आपको याद होगा प्राइमरी कॉइल जो आपका कनेक्टेड था, वो कैसा है, वो हमारा एसी मेन से कनेक्टेड होगा। And the terminals of the secondary coils, यहां पे कॉइल्स लिखा गया है जी, यहां पे कॉइल्स होगा, ठीक है ना। ये कॉइल्स जो है are connected to external circuit in which alternating currents of desired voltage required, ठीक है। मतलब कि एक्सटर्नल सर्किट से हमारा सेकेंडरी कॉइल कनेक्टेड होगा। ये हमारा कंस्ट्रक्शन हो गया। कंस्ट्रक्शन में primary coil, secondary coil. Primary coil किससे कनेक्टेड रहता है, एसी मेन से। सेकेंडरी कॉइल किससे कनेक्टेड रहता है, जो हमारा, अ, डिजायर्ड वोल्टेज हमको चाहिए, जो एक्सटर्नल सर्किट है उससे कनेक्टेड रहेगा। ये सारा बात हमारा कंस्ट्रक्शन में हो गया। अब Transformer होता कैसा है ये दिख गया। अब ये कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, उसके बारे में बात करेंगे। अगर हम इसके वर्किंग के बारे में बात करें तो ये कहता है व्हेन ऑल्टरनेटिंग करंट सोर्स, जो हमारा ऑल्टरनेटिंग करंट सोर्स है उसको कनेक्ट किया जाता है to the end of primary coil. ये दिखा था ना कि ऑल्टरनेटिंग जो कि चेंजिंग करंट है, चेंजिंग करंट हमारा प्राइमरी कॉइल में हम लगा दिए, ठीक है ना। अब चेंजिंग, अ, करंट को प्राइमरी कॉइल में लगा दिए तो जो हमारा करंट है वो चेंज करेगा कंटिन्यूअसली, कंटिन्यूअसली चेंज करेगा इन द प्राइमरी कॉइल, क्योंकि वो अल्टरनेटिंग करंट है, कंटिन्यूअसली वो प्राइमरी कॉइल में क्या होगा, करंट चेंज करेगा, जिसके कारण एक चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस होगा, due to which magnetic flux linked with the secondary coil equals changes continuously, मतलब कि जो सेकेंडरी कॉइल में जो मैग्नेटिक फ्लक्स होगा वो भी हमारा कंटिन्यूअसली चेंज करेगा। Therefore alternating EMF of same frequency is developed across the secondary. इसी तरह से सेकेंडरी कॉइल में हमारा एक ऑल्टरनेटिंग ईएमएफ जनरेट होता है, मतलब कि जो हमारा कॉइल है, कॉइल का प्राइमरी में हमारा एसी मेंस है, एसी करंट मतलब कि चेंजिंग करंट लगातार फ्लो हो रहा है। अगर लगातार चेंजिंग करंट फ्लो होगा तो हमारा लगातार चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस होगा, और ये जो लगातार चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स है वो कहां पे डेवलप होगा, वो हमारा सेकेंडरी कॉइल में डेवलप होगा, जिसके कारण एक ऑल्टरनेटिंग ईएमएफ जो कि सेम फ्रीक्वेंसी का हम लोग डेवलप करते हैं सेकेंडरी कॉइल में। अब यहां पे वोल्टेज कम भी कर सकते हैं और ज्यादा भी कर सकते हैं। कम करना हो तो स्टेप डाउन transformer यूज करेंगे और ज्यादा करना हो तो स्टेप अप transformer यूज करेंगे। इसके बारे में भी हम लोग आगे बात करेंगे, ध्यान से देखते चलिए थ्योरी में। तो अगर हम transformer के थ्योरी के बारे में बात करें तो क्या है थ्योरी, एक बार देख लेते हैं। चलिए, इसका थ्योरी कहता है कि सबसे पहले थ्योरी में कुछ पार्ट कंसिडर कर लेते हैं कि जो हमारा नंबर ऑफ प्राइमरी कॉइल्स का टर्न्स था, तो number of turns in secondary coil उसको हम मान लेते हैं। जैसे कि एनपी जो है हमारा number of turns in primary coil है, एनएस क्या है number of turns in secondary coil, phi क्या है मैग्नेटिक फ्लक्स, जो ईच कॉइल में जो हमारा नंबर ऑफ टर्न्स जो लिंक्ड है ना वो हमारा फाई है। आगे बात करेंगे कि कंसिडर करना है कि कोई लीकेज फ्लक्स का नहीं हो रहा, फ्लक्स का कोई लीकेज नहीं हो रहा, ऐसा मान के जाता है, लेकिन होता है, ठीक ना। ऐसा थोड़ी है कि पहला कॉइल से जितना भी मैग्नेटिक फील्ड निकल रहा है वो सारा सेकेंडरी कॉइल एक्सपीरियंस कर रहा होगा, कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फ्लक्स लीक करता है, लेकिन हम ऐसा मान लिए कि there is no leakage of flux. तो इससे क्या होगा, तो according to Faraday's law the induced EMF in the primary coil क्या है इंड्यूस्ड ईएमएफ द प्राइमरी कॉइल, क्या हो जाएगा ईपी, जो कि हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ है प्राइमरी कॉइल का, वो हो जाएगा minus NP delta phi by delta T. ये हमारा फैराडेज लॉ का फॉर्मूला है, उसके according number of turns of primary coil के टर्म्स में हम लिख लिए। ये पहला इक्वेशन, इसको ध्यान में रखिएगा और ये थ्योरी को भी आप बैक टू बैक कॉपी में लिखते चलिए। जो भी बात बताया जा रहा है ना उसको बैक टू बैक कॉपी में लिखते चलिए, ठीक है ना। अगर नहीं लिखना स्टार्ट किए तो वीडियो को फिर से स्टार्ट कीजिए और वहाँ से लिखना स्टार्ट कीजिए। एक बार प्रैक्टिस हो जाएगा, एक बार लिख लोगे दोबारा आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरा चीज याद हो जाएगा। आप एग्जाम में बहुत इजीली लिख सकते हैं। एक बार में मेहनत करना है, ठीक ना। एक बार मेहनत करो, एग्जाम में आराम से लिख सकोगे, लेकिन हर एक बात को ध्यान से सुनते चलो। यहां पे बोला गया कि consider there is no leakage of flux according to Faraday's law the induced EMF in the primary coil निकाल लिए, प्राइमरी कॉइल का इंड्यूस्ड ईएमएफ निकल गया फैराडेज लॉ से। अब इसी तरह से हम सेकेंडरी कॉइल का निकालेंगे। जब EMF induced in secondary coil की बात करें तो वो ES is equal to minus NS delta phi by delta T हो जाएगा। चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स को यहां पे इस तरह से लिख दिया, ये इक्वेशन 2, और इक्वेशन 2 को इक्वेशन 1 से डिवाइड कर देते हैं। तो यहां पे ये लिखे using equation 1 and 2, ES by EP is equal to NS by NP। तो ये पार्ट तो कैंसिल हो जाएगा दोनों जगह पे, ये भी था वहां भी वही चीज था, ये कैंसिल माइनस साइन कैंसिल, तो NS by NP, ठीक है। If the resistance of coil is negligible, अगर हमारा कॉइल का रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल है तो ये जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वही हमारा पोटेंशियल होगा V S by V P, जो कि हमारा N S by N P के बराबर होगा। Number of turns in secondary coil by number of turns in primary coil, इसको हम स्मॉल आर कहेंगे, जो कि ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो को बता रहा है। किसको बताएगा? ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। क्लियर? थोड़ा आगे बढ़ेंगे और यहां पे देखेंगे कि हमारा 100% एफिशिएंसी के लिए हम लोग को क्या चाहिए। अगर हमको 100% एफिशिएंट transformer बनाना है तो पावर जो आपका प्राइमरी में है और पावर जो सेकेंडरी में है वो दोनों सेम होना चाहिए, तो 100% एफिशिएंट transformer है। तो हमको 100% एफिशिएंट बनाने के लिए पावर इन प्राइमरी और पावर इन सेकेंडरी इक्वल करना होगा। मतलब कि पावर इन प्राइमरी क्या हो जाएगा, वीपी इंटू आईपी, और सेकेंडरी में क्या हो जाएगा, वीएस इंटू आईएस, जो कि आपको यहां पे दिख रहा है। थोड़ा आगे बढ़ेंगे, यहां पे आईएस को आईपी से यहां पे डिवाइड कर दिए, ठीक है ना, इसको यहां डिवाइड कर दिए और वीपी को वीएस से डिवाइड कर दिए, ठीक है। तो IS by IP is equal to VP by VS, और ये हमारा एनपी बाई एनएस हो जाएगा जो कि 1 बाई आर आएगा। यहां पे करंट की बात करें तो करंट ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का रेसिप्रोकल आ गया, जो हमारा IS current in secondary coil to the current in primary coil निकाले तो ये ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का क्या आ गया, रेसिप्रोकल। अगर हम यहां पे स्टेप अप transformer की बात करें तो स्टेप अप में आपको याद होगा कि हमारा सेकेंडरी कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होता था और प्राइमरी कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स कम होता था, जिस कारण से अगर एनएस ज्यादा होगा एनपी कम होगा तो आर का वैल्यू ऑब्वियस सी बात है ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि R is equal to N S by N P होता है। एन एस बाई एनपी होगा तो हमारा आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन से ज्यादा, और आर का वैल्यू वन से ज्यादा होगा तो हमारा पोटेंशियल transformer में जो है वोल्टेज इंक्रीज करेगा, लेकिन करंट क्या होगा, डिक्रीज करेगा। क्यों? क्योंकि जो करंट है हमारा वो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो का इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, और आर का वैल्यू अगर वन से ज्यादा होगा तो ओवरऑल वैल्यू वन से कम हो जाएगा, इसका मतलब कि करंट घट जाएगा। तो हमारा जो स्टेप अप transformer है वहां पे वोल्टेज बढ़ेगा और करंट घटेगा। याद रखना, स्टेप अप में वोल्टेज बढ़ता है और करंट घटता है। वोल्टेज बढ़ना और करंट घटना, यहाँ पे दोनों जो वोल्टेज और करंट का जो प्रोडक्ट होगा ना वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, जिस कारण से आपका पावर इन प्राइमरी और पावर इन सेकेंडरी इक्वल होता है और हमारा एफिशिएंसी एकदम हंड्रेड परसेंट रहता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो स्टेप अप transformer आपको क्लियर हो गया होगा कि स्टेप अप में number of turns secondary coil में ज्यादा है और number of turns primary coil में कम है, जिस कारण से ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो वन से ज्यादा हो गया। ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो अगर वन से ज्यादा होगा तो वोल्टेज बढ़ेगा, आर का वैल्यू अगर वन से ज्यादा हो तो वोल्टेज बढ़ेगा और हमारा करंट घटेगा। अब बात करते हैं स्टेप डाउन transformer के बारे में। स्टेप डाउन transformer कहता है, यहां पे वही बात हो गया, फिर एनएस हमारा छोटा हो जाएगा, एनपी बड़ा हो जाएगा, प्राइमरी कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, और सेकेंडरी कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स कम हो जाएगा, जिस कारण से जो आर आपको यहां पे दिख रहा है, ये जो आर है ये आपका कम हो जाएगा, ठीक है, वन से कम हो जाएगा, और आर अगर वन से कम हुआ तो करंट बढ़ेगा लेकिन वोल्टेज घटेगा। तो step down transformer decreases the voltage, increases the current. अब वोल्टेज को डिक्रीज करना, जो आपका मोबाइल चार्जर में transformer लगा रहता है वो आपका स्टेप डाउन transformer होता है। और यहां तक कि सिर्फ इतना ही नहीं, बड़े-बड़े जो transformer होते हैं वो भी स्टेप डाउन ही होते हैं। जैसे कि अगर किसी भी, अ, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट से जो हमारा पोटेंशियल आ रहा है तो वहां से हमारा तैंतीस हजार वोल्ट चल के आता है, लेकिन transformer उसको कन्वर्ट करते करते दो सौ बीस तक हमारे घर में सप्लाई करता है। ठीक है, मान लो कि शहर के किसी बाहरी इलाका से तैंतीस हजार वोल्ट आ रहा है, शहर में एंटर करेगा, एक बहुत शहर के बाहर एक बहुत बड़ा transformer का पावर हाउस रहता है, वो पावर हाउस तैंतीस हजार वोल्ट को ग्यारह हजार वोल्ट में कन्वर्ट करेगा और वो ग्यारह हजार वोल्ट फिर आगे, आ, हमारे, अ, शहर के अंदर आएगा। शहर के अंदर जो छोटे-छोटे इंडस्ट्री है वहां पे एक पावर हाउस लगा रहेगा, वो पावर हाउस ग्यारह हजार वोल्ट को चार सौ चालीस में कन्वर्ट करेगा, क्योंकि छोटे-छोटे इंडस्ट्री 440 वोल्ट यूज करेंगे। और बाहर में जो बड़े-बड़े इंडस्ट्री थे वो 11000 वोल्ट का मशीन्स को चलाने के लिए यूज करता है, 11000 वोल्ट, ठीक ना। लेकिन जो छोटे-छोटे इंडस्ट्रीज हैं वो 440 वोल्ट का यूज करता है। लेकिन फिर 440 वोल्ट का जो हमारा ये है वो आगे जाते हुए 220 में कन्वर्ट होकर हमारे घर में पहुँचता है फाइनली। तो हमारे घर में 440 तो नहीं है, हमारे घर में 220 आता है। तो स्टार्ट कहाँ से हुआ? 33000 वोल्ट से। तो ये ज्यादा वोल्टेज को कम करने का काम कौन करता है? स्टेप डाउन transformer, ठीक है। तो स्टेप डाउन transformer का कहानी समझ में आ गया। अब स्टेप डाउन transformer वोल्टेज को डिक्रीज करता है, करंट को इंक्रीज करता है। तो यहाँ वोल्टेज कम और करंट ज्यादा, तो प्रोडक्ट क्या हो जाएगा? हमेशा इक्वल, ठीक है। आगे बात करेंगे लैमिनेटेड कोर। अब बात क्या है कि लैमिनेटेड कोर इसलिए करते हैं ताकि the core of the transformer is laminated to reduce the energy loss due to eddy current. Eddy current के कारण जो एनर्जी लॉस हो रहा है उसको कम करने के लिए हम लोग यहाँ पे लैमिनेटेड कोर रखते हैं। लैमिनेटेड कोर एडी करंट का लॉस को कम करता है, जिसके कारण एफिशिएंसी आपका 100% तक पहुँच जाता है। ये बहुत जरूरी पॉइंट है। लैमिनेटेड कोर का काम क्या है? हम लोग transformer में लैमिनेटेड कोर इसलिए करते हैं ताकि आप उसके एफिशिएंसी को 100% तक पहुँचा सके। अब कैसे? वो किस, सबसे मेन काम है वो लॉस को रोकता है। किसके? एडी करंट का जो एनर्जी लॉस है ना उसको रोकता है। लैमिनेटेड कोर आपका एडी करंट का एनर्जी लॉस को रोकता है। बस इस बात का ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना। क्योंकि एडी करंट में का मतलब होता है कि किसी भी मैग्नेटिक फ्लक्स पे अगर आप मेटल प्लेट रखते हैं तो वहाँ पे हीट जनरेट होगा, ठीक है। अब मेटल प्लेट भी तोड़ तोड़ के रखा जाएगा तो हीट तो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा ना, थोड़ा थोड़ा हीट जनरेट होगा, तो वहाँ पे कम से कम हीट जनरेट होता है लैमिनेटेड कोर रहने के कारण, ठीक है। लैमिनेटेड कोर रहने के कारण कम से कम हीट जनरेट होता है, डायरेक्टली मेटल प्लेट एक्सपोजर में नहीं आ पाता है, ठीक है। थोड़ा आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे एनर्जी लॉसेस इन transformer के बारे में बात करेंगे। कितने तरह का एनर्जी लॉस होता है transformer में। अगर हम transformer के एनर्जी लॉसेस के बारे में बात करें तो सबसे पहले होता है eddy current losses due to iron core. Iron core के कारण जो एडी करंट का लॉस होता है ये भी एक तरह का लॉस है। फ्लक्स लीकेज होता है, ठीक ना। जो आपका प्राइमरी कॉइल का फ्लक्स है कंप्लीटली सेकेंडरी कॉइल एक्सपीरियंस थोड़ी करता है, कुछ ना कुछ तो लीक करेगा ही, साइड से कुछ ना कुछ तो निकलेगा ही, तो वो हमारा फ्लक्स लीकेज लॉस है। Copper loss due to heating up of copper wires, copper wire heat होगा तो उसका अपना रेजिस्टेंस है, उस रेजिस्टेंस के कारण भी कुछ ना कुछ हमारा, अ, एनर्जी लॉस होगा, हीटिंग एनर्जी लॉस, ठीक ना। तो copper loss due to heating up of copper wires. Hysteresis loss, अब मैग्नेटाइज हो रहा है बार बार, हमारा क्या है ना, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा है, फिर मैग्नेटिक फील्ड डीमैग्नेटाइज हो रहा है, क्योंकि एक बार upper half cycle of the current जा रहा है, फिर lower half of the साइकिल ऑफ द करंट जा रहा है। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड का पोलैरिटी कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है, जिस कारण से वहां पे मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन कंटिन्यूअसली हो रहा है, और मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन कंटिन्यूअसली होने के कारण हो क्या रहा है, हिस्टेरिसिस लॉस। तो एनर्जी लॉसेस कितने तरह के बात किए, चार, चार तरह का एनर्जी लॉस है transformer में, eddy current loss, flux leakage loss, heating loss मतलब कि copper loss due to heating up of copper wires, hysteresis loss किसके कारण होता है, मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन के कारण। उम्मीद करते हैं transformer वाला पार्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, जो भी बताया गया डिटेल में, एकदम शुरू से इसके transformer होता क्या है वहां से लेकर के एंड तक, हमारा लॉसेस तक, transformer के लॉसेस तक के बारे में बात किए। यहां तक ये भी बात की कि transformer कहां का यूज होता है। आप लिख सकते हैं यूज के बारे में, आपके टेलीविजन में यूज होता है, सिर्फ टेलीविजन ही क्यों, आपके मोबाइल चार्जर में यूज होता है, हर एक जगह transformer, जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस आप देख रहे हैं मैक्सिमम हर एक जगह आपका transformer यूज होता ही है, मैक्सिमम जगह पे आपका transformer यूज होता है। ठीक है, तो यहां तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले Devices में। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।